आपदा को लेकर के कॉंग्रेश निगेरा पर्देश सरकार को मंगलबार को उत्राखण कॉंग्रेश कमिटी के कार्च करनी पर्देश सद्धाचेवं पूरविविधायक रंजी सिराबत ने कॉंग्रेश कर्याले में आयोजित पत्रेकार वारता में कहा के 18.09 को आई भीसन आ उपट हो गई थी उन्होंने कहा कि आज किसान जब अपना धान काटे पर तुलने जा रहे थे तो उनका धान नहीं तोला जा रहा है क्योंकि पानी के कारण धान में नमी आ गई है उन्होंने कहा कि पर्देश सरकारे या तो इन किसानों का धान पूरे दामों में खरीदे य परतेक किसान को 20 सज्जार परती एकड़ के हिसाथ से मुआपजा दिया जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि आपदा के कारण पसु पालकों के आगे भी चारे को लेकर एक संकट गहराने लगा है। उन्होंने कहा कि सरकार पसु पालकों को भी आर्थिक पैकेज परधान करें। उन्होंने कहा कि यदि सरकार ने इस ओर ध्यान नहीं दिया तो कॉंग्रेस चूप नहीं वैटेगी। और पूरे परदेश में सरकार के खिलाब परदर्शन करने के लिए मजबूर होगी। तो अतिवरिष्टी हुई है और जिससे आपधा पुरे मौशेद्रमा आई है और सास्तर पर रामनगर भी उससे बहुत प्रभावित है हम सरकार से कहना चाहते हैं कि किसान का जो द्धान है जो अधिकांग खटा हुआ केद में रखा था या खड़ा था उसके उपर से बाड़ का पानी चल चुका है तान खाला पड़ तुका है और कांटे वाले उसको खरीद नहीं रहे है या तो सरकार उसको खरीदे पूरे रेट पर खड़दे और सबका खरीदे और या फिर 20,000 रुप्या प्रती एकड़ के इसाब से किसानों को जो है धान की पालक जो है उनके सामने चारे का संकट पैदा हो गया है अगला भूसा आने तक यानि गयों की बसल आने तक वो उनके लिए भी कोई राज देखे तो